सर STUDENT को कितने घंटे सोना चाहिए, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, है ना। सब लोगों को अपना अलग-अलग मानना होता है। यूट्यूब पे व्यूज बटोरने के लिए तो कोई कुछ भी बोल दे, लेकिन मेरे भाई मैं आप लोगों को एक छोटी सी चीज बताता हूं। आज तक कभी आपने सुना है कि सोने से उस व्यक्ति की मौत हो गई, बिना सोए उस व्यक्ति की मौत हो गई? कभी नहीं सुना होगा, ना कभी पढ़ा होगा। ऐसा नहीं है कि आप चार घंटे सोओगे तो आपको कुछ हो जाएगा। शुरुआत में परेशानी हो सकती है, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, सात दिन, आठ दिन दिमाग काम नहीं करेगा। दिमाग मतलब थोड़ा सा जो है उस लेवल से, उस एफिशिएंसी से काम नहीं करेगा जिस एफिशिएंसी से डेली करता है। इसीलिए सब कहते हैं कि छह घंटे की मिनिमम नींद होनी चाहिए और आठ घंटे आपको सोना कर चाहिए। पर मेरा यह मानना है कि अगर आप चार घंटे भी अच्छे से सो रहे हैं, बहुत अच्छे से सो रहे हैं, कंसंट्रेशन के साथ, बिल्कुल कोई बीच में डिस्टरबेंस नहीं, तो एक भरपूर नींद आप लोग ले रहे हैं। बाकी सोना तो मेरे भाई छह सात घंटे हमें चाहिए ही चाहिए। छह सात घंटे में हमारी बॉडी बिल्कुल रिलैक्स महसूस कर रही होती है, फ्रेश माइंड हम लोगों का होता है। जिस एफिशिएंसी के साथ हमें ये दिमाग चलाना है मेरे भाई, उस एफिशिएंसी के साथ दिमाग चल भी रहा होता है। तो सोने के साथ कंप्रोमाइज मत करिए कभी भी, खाने के साथ कंप्रोमाइज मत करिए। अगर समय ही घटाना है तो फर्जी चीजों पे समय घटाइए मेरे दोस्त। ये नेचुरल चीज है, नेचुरल चीजों पे आपको टाइम उतना ही देना होगा जितना बॉडी मांगती है। पर अगर आप दूसरा सवाल मुझसे ये पूछोगे जी टाइम टेबल क्या होना चाहिए इसके पढ़ने के लिए, तो उसमें मेरा थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है बताने का। टाइम टेबल आपका कुछ नहीं होता मेरे भाई। आपको अगर सात बजे नींद आ रही है शाम को तो सात बजे सो जाइए। अगर आपका मन कर रहा है कि आपकी आंख एक बजे खुली, भाई पढ़ने का कर रहा है, तो एक बजे से पढ़ लीजिए। दो बजे खुली तो दो बजे से पढ़ लीजिए। लेकिन अगर थोड़ा सा राक्षस वाली भावना मन में आ गई है, राक्षसी बनना चाहते हो, सात बजे सो के सुबह सात बजे उठना चाहते हो, तो भैया ऐसा पॉसिबल नहीं है। चिंता होगी तो नींद भी नहीं आएगी, है ना। तो जब आप
बहुत सारे नए STUDENT ऐसे होते हैं जिनका दिक्कत होती है कि भाई हम दिन में पढ़ें या रात में पढ़ें या फिर कितने घंटे सोएं, तो, है ना। सोने के ऊपर भी जो राहुल द्विवेदी सर ने बताया आपको, तो आप जैसे आपका जब मन करे आप तब पढ़िए, ठीक है। जैसा सर ने बताया उसी तरीके से अपनी पढ़ाई कीजिए। आप किसी बहकावे में बताइए कि आपको बारह घंटे पढ़ना है या फिर ये टाइम टेबल होना चाहिए, किसी के टाइम टेबल में कभी पढ़ाई नहीं हो सकती है। आप सोचते हो किसी की स्ट्रेटजी हम ले लें तो उस तरीके से पढ़ाई करें, नहीं, आप अपना शेड्यूल बनाइए, अपने हिसाब से अपनी तैयारी कीजिए। जब आपका मन पढ़ने का करता है तब आप अपनी पढ़ाई कीजिए, जब सोने का मन करता है तब सोइए, ठीक है। अपने मन से काम कीजिए, क्योंकि जब हमारा मन खुश होगा ना, पढ़ने का मन तभी ज़्यादा करता है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं SSC GD की BEST Book के बारे में जो Chakshu की है, और ये बुक आपको इसके अंदर दिख रही होगी मैथ की बुक। अगर इसमें प्रीवियस क्वेश्चन पेपर सभी दिए हुए हैं, जैसे आपको इसके अंदर दिख रहे होंगे, किसी भी चैप्टर के हर चैप्टर के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है, जिनसे आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो सकती है। और साथ ही मैं बात करूँ मैथ की होगी और REASONING की बुक की, REASONING बुक है, इसमें REASONING की आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर, और जैसा कि आपको दिख रहा है, और इसमें अगर मैं इसको ओपन करके भी आपको दिखाऊं तो इसमें प्रीवियस क्वेश्चन पेपर सभी आपको इसमें से दिख रहे होंगे। तो साथ ही अगर आप इसका कॉम्बो बुक सेट लेना चाहते हैं तो आपको इसका लिंक DISCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगा, जिसमें आपको Hindi, जीएस, REASONING, Maths सभी एक साथ मिल जाएगी। आप अगर इस बुक को लेना चाहते हैं तो DISCRIPTION में जाके इस बुक को परचेस कर लीजिएगा, ठीक है।
आप जैसे जैसे अपना माइंड को ज़्यादा हैप्पी रखिए, जितना आपका माइंड हैप्पी रहेगा तो आपको पढ़ने में भी उतना मन करेगा और चीज़ें आपको ज़्यादा समझ में आएंगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
लेकिन अगर थोड़ा सा राक्षस वाली भावना मन में आ गई है, राक्षसी बनना चाहते हो, सात बजे सो के सुबह सात बजे उठना चाहते हो, तो भैया ऐसा पॉसिबल नहीं है। चिंता होगी तो नींद भी नहीं आएगी, है ना। तो जब आपको लगे कि अब थकान है, क्योंकि थकान के बावजूद अगर आपने पढ़ने की कोशिश की तो मेरे दोस्त चार घंटे का आउटपुट जो होना चाहिए था वो आप आठ घंटे में लेके आ रहे होंगे। एक घंटे।